Hello friends, welcome to my channel and welcome to my garden. I am MOUMITA. कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो में आप लोगों को दिखाई थी मेरे टिकोमा प्लांट पे बर्ड्स आए थे और आज देखिए इसका फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गया है एंड बहुत ही खूबसूरत है इसका फ्लावर्स, येलो कलर के इसका फ्लावर्स है। तो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के सामने एक ब्यूटीफुल समर फ्लावरिंग प्लांट के बारे में बात करूंगी और वो है Portulaca plant. इसको हम Moss rose 9'O clock भी बोलते हैं एंड समर में इसका प्लांट पूरा फ्लावर से भर जाता है एंड बहुत ही ब्यूटीफुल है इसका फ्लावर्स। चलिए आज ये वीडियो में मैं आप लोगों के सामने इसका रिपोर्टिंग करूंगी और आप लोगों के साथ इसका कंप्लीट केयर टिप्स भी शेयर करूंगी। तो रिपोर्ट करने के लिए मैं एक छोटी सी पॉट ली हूँ। आप छोटे से छोटे कंटेनर में, छोटे से छोटे पॉट में, हैंगिंग बास्केट में, वेस्ट मटेरियल में आप एक प्लांट को लगा सकती है। और हम्म, लगाने से जब अच्छी तरह सॉइल प्रिपेयर कर लीजिए गार्डन सॉइल के साथ, सैंड, किसी भी कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट हो या गोबर खाद हो, नीम खली, सरसों खली और फंगिसाइड मिक्स कर लीजिए। मेरे पॉट में ऑलरेडी सॉइल भरा हुआ। ये पॉट में मैं एक विंटर प्लांट कुछ दिन पहले लगाई थी, लेकिन बारिश के वजह से वो मर गया है। तो इसमें ऑलरेडी खाद मिला हुआ है, इसलिए मैं अभी किसी भी खाद को, किसी भी कंपोस्ट इसमें ऐड नहीं करूँगी। एकदम इसमें अभी प्लांट लगा दूँगी। जब सॉइल कंपोस्ट की ज़रूरत होगा, fertilizer की ज़रूरत होगा, तब मैं इसमें fertilizer ऐड करूँगी। तो सॉइल एकदम ड्राई हो गया है, तो चलिए इसमें प्लांट लगाती हूँ। और Moss rose और Portulaca बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है और ये प्लांट सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करती है, इसलिए इसका लीव्स में वाटर रहते हैं, इसलिए ये प्लांट को ज़्यादा वाटर देने की उतना ज़रूरत भी नहीं है। जब सॉइल का ऊपर का एकदम लेयर ड्राई हो जाए तब इसमें आप वाटरिंग करना। और ये प्लांट सनलाइट बहुत पसंद करती है, जितना अच्छा इसको सनलाइट मिलेगा उतना अच्छा इसमें फ्लावरिंग होगा। कम से कम सात आठ घंटा इसको सनलाइट मिलना ज़रूरी है। दो तीन घंटा अगर सनलाइट मिलेगा तो उतना ज़्यादा इसमें फ्लावर्स नहीं आएगा। हाँ, एक दो करके आ सकता है, लेकिन ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए कम से कम सात आठ घंटा इसको सनलाइट मिलना बहुत ज़रूरी है। एंड fertilizer के बात करें तो उतना ज़्यादा fertilizer ज़रूरत नहीं है ये प्लांट को। हाँ, थोड़ा बहुत अगर आप देना चाहते हो, क्योंकि हमारा ये प्लांट तो पॉट में है, तो पॉट में तो बाहर से न्यूट्रिएंट्स प्लांट को नहीं मिलेगा, इसलिए थोड़ा बहुत अगर आप देना चाहते हो तो लिक्विड fertilizer दे सकते हैं, जैसे किचन वेस्ट लिक्विड fertilizer आप दे सकते हैं।
और मस्टर्ड केक लिक्विड fertilizer दे सकते हैं ये प्लांट को। तो मेरा ये सॉइल देखिए एकदम कितना अच्छा सॉइल है इसमें, क्योंकि मैं हर एक गार्डनिंग सॉइल में सैंड मिक्स करती हूँ, इसलिए एकदम हल्का सॉइल होता है मेरे प्लांट के लिए। और जितना हल्का सॉइल है उतना इसमें वाटर नहीं रुकेगा। तो Moss rose कटिंग से भी आप ग्रो कर सकते हैं, सीड से भी आप ग्रो कर सकते हैं, और ऐसे प्लांट नर्सरी से लाकर भी आप लगा सकते हैं। बट सीड से लगाने से बेटर है कटिंग से ग्रो करना। ये प्लांट कटिंग से बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है, बहुत जल्दी रूट्स डेवलप कर जाते हैं। आप ऊपर से कोई भी कटिंग ले सकते हैं और लेकर लगा सकते हैं। और इसमें red, yellow, white, purple, pink बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कलर्स में इसका फ्लावरिंग होता है। तो मेरा रिपोर्टिंग हो गया। अब मैं वाटरिंग करूँगी ये प्लांट को। पहली बार वाटरिंग जब आप करेंगे तो अच्छी तरह प्लांट को वाटरिंग करेंगे आप। इसको मैं एक दो दिन शेड में रखूँगी, उसके बाद ये प्लांट को मैं सनलाइट में रखूँगी। तो ओके फ्रेंड्स, आज के लिए बाय। इसी तरह आप Portulaca को ग्रो कीजिए और आपका समर गार्डन फूलों से एकदम भर जाएगा। Okay friends, bye, take care, happy gardening.